दोस्तों, मैं Pawan Varshney स्वागत करता हूं आपका study iq judiciary के चैनल पर। और आज सभी बच्चों को मेरी और study iq की तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। और इस दिवाली के मौके पर आज आप एक चीज़ सीख कर यहाँ से जाएंगे। मैं सोच, मैंने सोचा कि इस दिवाली, दिवाली पर आपको क्या मिलना चाहिए, थोड़ा सा ज्ञान मिलना चाहिए। तो इस वजह से मैंने आज के लिए इस वीडियो को रिकॉर्ड कर कर रखा था। वो वीडियो थी Indira Sawhney versus Union of India पे। तो एक छोटा सा टॉपिक है, एक छोट बहुत मतलब जो कोर्ट की इसमें ऑब्जर्वेशंस थी, ठीक है, जो चार पांच पॉइंट कोर्ट ने इसमें समझाए थे वो मैं आज आपको समझाऊंगा ताकि आपको ये केस क्लियर हो सके, ठीक है। तो देखिए, Indira Sawhney versus Union of India को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आर्टिकल 16 पे ये केस था, आर्टिकल 15 और 16 के रिजर्वेशंस को लेके ये केस था, ठीक है। देखो, आर्टिकल 15 और 16 से पहले मैं आपको बता दूं आर्टिकल 14 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। आर्टिकल 14 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू इक्वालिटी की बात करी गई है। वो कहता है कि सभी लोगों को आ, आ, सरकार क्या रखेगी, इक्वल रखेगी। अगर कोई भी लॉ ऐसा बनेगा तो वो सब पर इक्वली बाउंड होगा। क्लियर, मतलब कोई भी आ, ऐसा नहीं होगा जो उस लॉ से एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्टेड रहे, ठीक है। इसी तरह से जब हम 15 की बात करते हैं तो 15 में भी राइट टू इक्वालिटी के एसेंस को ही हम देखते हैं, जो कहता है कि सरकार किसी भी रूप में इन इन ग्राउंड्स पे लोगों को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती। फिर जब हम आर्टिकल 16 में चले जाते हैं तो वो और स्पेसिफिक हो जाता है, बट राइट टू इक्वालिटी का एसेंस ही वो भी प्रोवाइड कराता है। कहता है कि अगर मैटर ऑफ पब्लिक एम्प्लॉयमेंट है तो सरकार मैटर ऑफ पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में किसी भी तरह से इन ग्राउंड पे, इन सात ग्राउंडों पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकती। क्लियर। तो आ, ये सारे, ये 14 आर्टिकल 14, 15, 16, ये तीनों आर्टिकल कहीं ना कहीं इक्वलिटी के बारे में आ, आपको प्रोविजंस प्रोवाइड कराते हैं। और इक्वलिटी जब आप इनके क्लॉजेस को देखोगे, अगर आप 15(4 देखो तो वो कहता है कि सरकार क्या कर सकती है, सरकार स्पेशल प्रोविजन बना सकती है एससी, एसटी और बैकवर्ड क्लासेस के लिए। अगर आप 16(4 देखो, 16 का क्लॉज 4, तो वहां पर आपको दिखेगा कि वहां पर लिख रहा है कि सरकार रिजर्वेशन जो है कर सकती है इनके एडवांसमेंट के लिए। ये जो शेड्यूल कास्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब्स हैं, जो बैकवर्ड बैकवर्ड क्लासेस हैं, उनके एडवांसमेंट के लिए क्या कर सकते हैं, वो रिजर्वेशन का प्रोविजन लेके आ सकते हैं। तो रिजर्वेशन के ऊपर ही Indira Sawhney versus Union of India के केस को आ, सुना गया था और इसमें जजमेंट सुनाया गया था। क्या जजमेंट सुनाया गया था, क्या क्या चीजें इसमें डील करी गई थी, वो मैं आज आपको बताऊंगा बहुत मतलब शॉर्ट तरीके से। क्लियर। तो कम समय में ज्यादा नॉलेज आपको मिलेगी। क्लियर। अब इसमें सवाल क्या था, देखो ये सबसे पहले मैं बता दूं, ये जो केस है इंदिरा साहनी, ठीक है, Indira Sawhney versus Union of India, versus Union of India, ये नाइन जज बेंच केस है, मतलब एक इंपॉर्टेंट केस है हमारी इंडियन हिस्ट्री का, नाइन जज बेंच केस। और इसमें डिलीवरिंग जज जो थे वो honourable mister justice S Ratnavel Pandian थे, है ना, एस रत्नावल एस पांडियन। क्लियर। तो अब देखो इसमें क्या ये, इसके इसमें क्वेश्चन क्या था, इसमें क्वेश्चन था कि क्या जिस रिजर्वेशन की हम बात करते हैं, क्या ये रिजर्वेशन एंटी मेरिटियन नहीं है, क्या ये एंटी मेरिट नहीं है? मतलब अगर किसी बच्चे के ज्यादा मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, तो उसे ज्यादा हायर रैंक मिलनी चाहिए, है ना, उसका सिलेक्शन होना चाहिए। बट आप देखोगे कि कम मार्क्स लाने वाले की रैंक ज्यादा ऊपर होती है बिकॉज ऑफ रिजर्वेशन। तो क्या ये रिजर्वेशन एंटी मेरिटियन नहीं है? <laughs> तो देखो पहला पॉइंट, एक एक पॉइंट करके मैं बताऊंगा। पहला पॉइंट सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एंटी मेरिटियन नहीं है, ठीक है, और अगर ये एंटी मेरिटियन है भी तो सोशल जस्टिस के लिए हम इतना कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं। बिल्कुल सीधे शब्दों में कहा कि साहब अगर हमें सोशल जस्टिस चाहिए, क्योंकि आप, आपको पता है कि दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ ने कितने सालों से, कितने सालों से हम जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके राइट्स को डिप्राइव करते आए हैं, है ना, तो उन्हें अगर सोसाइटी में इक्वलिटी प्रोवाइड करानी है तो कहीं ना कहीं उन-, उन्हें थोड़ा सा ऊपर हमें उठाना पड़ेगा, उन्हें थोड़ा सा सपोर्ट देना पड़ेगा। क्लियर। तो उन्होंने कहा कि अगर ये एंटी मेरिटियन है भी तो भी हम सोशल जस्टिस के लिए इतना भर कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, इसलिए रिजर्वेशन क्या है, रिजर्वेशन अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। क्लियर। फिर उसने कहा कि एक और चीज कही, दूसरा पॉइंट कहा कि ये जो पंद्रह चार है, ये पंद्रह पांच है, ये एक्सेप्शंस नहीं है, ये आपको देखने में लगेंगे एक्सेप्शंस के साथ। पहले में आर्टिकल फिफ्टीन के मेन प्रोविजन में नॉन डिस्क्रिमिनेशन की बात कर रहा है और खुद ही रिजर्वेशन देके डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, तो वो डिस्क्रिप्शन नहीं है, डिस्क्रिप्शन, सॉरी, डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। क्लियर, वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, वो क्या है, वो आर्टिकल, आर्टिकल फोर्टीन, आर्टिकल फोर्टीन का ही क्या है और पॉजिटिव असर्शंस है। क्लियर, वो उ, उसी का क्या है, वो उसी का एक्सटेंशन है, आर्टिकल फोर्टीन का ही एक्सटेंशन है, राइट टू इक्वालिटी का ही एक्सटेंशन है। क्लियर। और इसके लिए मैं एक वो भी समझाता हूँ, एक एग्जाम्पल भी समझाता हूँ कि मान लो एक क्रिकेट का मैच चल रहा है, यहाँ पे क्रिकेट चल रहा है, यहाँ पे एक बच्चा खड़ा हुआ है दो सेंटीमीटर का, चार सेंटीमीटर का, और यहाँ पे खड़ा हुआ है छह सेंटीमीटर का बच्चा। क्लियर। तो देखो अभी आपको दिख रहा होगा कि छह सेंटीमीटर का बच्चा ये मैच देख पा रहा है। क्लियर। अब अगर मैं तीनों के साथ इक्वलिटी कर दूं, दो सेंटीमीटर इसे बढ़ा दूं, दो सेंटीमीटर इसे बढ़ा दूं और दो सेंटीमीटर इसे बढ़ा दूं, है ना, तो ये भी देख पा रहा है, ये भी देख पा रहा है, बट ये फिर भी नहीं देख पा रहा, है ना। तो देखो इक्वलिटी, केवल इक्वलिटी देने से बात नहीं बनती है ना। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अगर इसे हम कुछ भी ना दें तो भी ये पहले से ही देख पा रहा था, तो इसे कुछ भी ना दें तो भी काम चलेगा, इसे 2 सेंटीमीटर दे दें तो भी काम चल जाएगा, पर इसे 2 प्लस 2 4 सेंटीमीटर हमें देना पड़ेगा तब ये मैच देख पाएगा। तो हम किसी को ज्यादा दे सकते हैं, किसी को कम दे सकते हैं और किसी को बिल्कुल नहीं दे सकते। ऐसा करने से सोसाइटी एक बराबर आ सकती है, क्योंकि सोसाइटी का जो पुराना रूप है, सोसाइटी का जो एग्जिस्टिंग रूप था 1950 में, वो इक्वल नहीं था। उसमें हमने क्लासेस को डिवाइड किया हुआ था। कुछ क्लासेस ऐसी ऐसी थी जिन्हें जैसे कुछ भी राइट हम नहीं दिया करते थे, उनके सारे राइट्स को सप्रेस किया करते थे। क्लियर? तो रिजर्वेशन की पॉलिसी कहीं ना कहीं इक्वलिटी ही लाएगी। तो ये इक्वलिटी के किसमें, इक्वलिटी का एक्सेप्शन नहीं है, उसी का पॉजिटिव एस्पेक्ट है, उसी का पॉजिटिव असर्शन है। क्लियर? तो सेकंड पॉइंट ये समझाया सुप्रीम कोर्ट ने इसमें। बाकी तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट था Indira Sawhney का, जिसने कहा कि 50% अपर लिमिट, 15% अपर लिमिट हम लोग क्या करेंगे, रिजर्वेशन में लगा देंगे, जिससे एक बे, अच्छा बैलेंस रिजर्वेशन वाली सीटों में और जनरल सीटों में बना रहेगा। क्लियर? ऐसा नहीं है कि 90% आपने रिजर्वेशन कर दिया। तो Indira Sawhney में क्या करा था, Indira Sawhney केस में 50% की अपर लिमिट रिजर्वेशन में लगा दी थी, जिससे एक फेयर बैलेंस बन गया था। क्लियर? जनरल और रिजर्व कैटेगरी। क्लियर? चलो ठीक है, अब आगे देखते हैं। इसने कहा था कि साहब कास्ट को क्या रखा जाएगा, कास्ट ही क्राइटेरिया रखा जाएगा बैकवर्डनेस को देखने के लिए, बट बट कुछ इकोनॉमिकल क्राइटेरिया भी देखेंगे। कास्ट में फर्दर कैटेगराइजेशन किया जाएगा इकोनॉमिकल देखने के लिए। मतलब हमने हमने कहा कि साहब मान लो सबसे पहले हमने देखा कि हम एससी, एसटी और ओबीसी को रिजर्वेशन दे रहे हैं। क्लियर? तो हमने कहा कि साहब ओबीसी क्या है, ओबीसी ना ही पूरी तरह से बैकवर्ड है ना ही पूरी तरह से अपलिफ्ट है। तो इसमें हम क्या करें, इसमें क्रीमी और नॉन क्रीमी लेयर को निकाल देते हैं। जो क्रीमी लेयर है उसे रिजर्वेशन पॉलिसी का फायदा नहीं मिलेगा, जो केवल नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी है उन्हें रिजर्वेशन पॉलिसी का फायदा मिलेगा। और एससी एसटी के लिए हमने कहा कि ये तो पूरी जो कास्ट है ये पर से बैकवर्ड कास्टेज हैं, तो इसमें हम इकोनॉमिकल कैटेगराइजेशन नहीं कर सकते, पूरे के पूरे क्लासेस को हम क्या देंगे, रिजर्वेशन का फायदा देंगे। बट ओबीसी में हम पहले इकोनॉमिकल क्राइटेरिया के बेसिस पे इस बैकवर्ड क्लास को बांटेंगे। ठीक है, जो इसमें से क्रीमी लेयर में फॉल करेगा उसे रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलेगा, बट जो क्रीमी लेयर में फॉल नहीं करेगा उसे रिजर्वेशन का फायदा हम लोग देंगे। तो क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट ये Indira Sawhney में एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था जो Indira Sawhney जजमेंट में आया।
क्लियर? तो ये इसके, ये चौथा पॉइंट था, ये इसके मुख्य पॉइंट थे जो चार पॉइंट हमें पता होना चाहिए Indira Sawhney जजमेंट के। क्लियर? और अभी रिसेंटली आपने देखा भी होगा कि एस सी एस टी में भी क्रीमी लेयर की सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट सुनाया है। क्लियर? बट तब उस वक्त Indira Sawhney जजमेंट में केवल क्या हुआ था, केवल आ, हमने कहा था कि एस सी एस टी तो पर से क्या है, पर से बैकवर्ड क्लास मान लिया गया था और पूरे पूरे क्लास को हमने रिजर्वेशन देने आ, के हित में थे। बट ओबीसी में हमने क्या किया था, क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर में इस ओबीसी क्लास को क्या करा था, कैटेगराइज कर दिया था। क्लियर? चलिए, तो इसमें यही मेन पॉइंट थे जो मुझे आपको बताने थे। Again I wish you a very happy Diwali मेरी तरफ से और study iq की फैमिली की तरफ से आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। और इस दिवाली के शुभ अवसर अवसर पर मैं आपको एक और बात बता दूं कि हमारा ये judiciary का फाउंडेशन बैच है NEEV 2.0, जो कि सबसे शानदार बैच है, ठीक है, क्योंकि इसमें ये judiciary फाउंडेशन की तरह सारे इसमें फीचर्स हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, तीनों स्टेजेस की कॉम्प्रिहेंसिवली तैयारी, सारे major law, minor law, language, GK, GS, 15 state के local law, hand written notes, crux notes, answer writing practice, daily MCQ practice, तो मतलब मल्टीपल फीचर्स इस बैच में आपको मिलेंगे। बट यूनिक फीचर क्या है? यूनिक फीचर में देखो ढाई साल की वैलिडिटी हमारे अक्सर judiciary फाउंडेशन बैचेस की होती है, बट इसकी साढ़े तीन साल है। सिलेक्शन एक स्पेशल किट आपको मिल रही है जिसमें हर सब्जेक्ट की proper diagrams, tables, flow charts वगैरह ये सब आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे एक अच्छे नोट्स के फॉर्म में। प्लस अभी अभी जिन्होंने हरियाणा जुडिशियल सर्विस एग्जाम को रैंक 19 से क्वालिफाई किया है, इनकी पर्सनल मेंटरशिप आपको मिल रही है। ये आपको मेंटर करेंगे, स्ट्रेटेजी से लेके जजमेंट राइटिंग की क्लासेस लेंगे, आंसर राइटिंग आपको पढ़ाएंगे। क्लियर? तो ये इसके यूनिक फीचर्स हैं, ठीक है। तो साढ़े तीन साल के लिए ये इस बैच में आप इनरोल हो जाओगे और ये मात्र आज दिवाली है तो दिवाली के ऑफर पे ये मात्र आपको सत्तर हजार रुपए से केवल कितने का मिल रहा है, पच्चीस हजार नौ सौ निन्यानवे का। तो दिवाली पे कुछ ना कुछ आप अच्छा कीजिए, ठीक है, अपने अपने करियर को आप कहीं ना कहीं उड़ान दीजिए, अपने करियर, अपने करियर को कहीं ना कहीं आप सिक्योर कीजिए। और यदि आपने अभी इनरोल नहीं किया है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके बैच लिंक पर क्लिक करके इसमें इनरोल कर सकते हैं। इनरोल करते हुए आपको कूपन कोड, अगर आपको इतने लीस्ट प्राइस में ये बैच चाहिए तो आपको कूपन कोड में डालना पड़ेगा PV35, और PV35 डाल के सत्तर हजार का बैच आपको मात्र पच्चीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा पूरे साढ़े तीन साल के लिए और इतने सारे फीचर्स के साथ। चलिए आप सभी को फिर से एक बार हैप्पी दिवाली। अब कल दोबारा से मिलते हैं रात के 10 बजे लाइव सेशन में। Clear? Okay then, till then good night, good bye, thank you so much.